गूड मॉर्निंग एवरिवान दोस्तों स्वागत आपका प्रेप पॉइंटर्स में टूड़ी इस 23rd of September माइने मी सितेंद्र चोधरी और आज हम लोग प्रेप पॉइंटर्स में कौन-कौन से टोपिक करने वाले हैं IPMDA इंडो-Pacific Partnership for the Maritime Domain Awareness जो हम लोग इंडिया ने अभी-अभी हैं उसके लावद Sustainable aviation fuel यह हम लोग ने agreement किया है ब्राजील के साथ Cancer Genomatalus इंडिया ने अपना खुद का एक Cancer Genomatalus अभी तयार किया है जिसके वज़े से future में इंडिया में जो Cancer के cases होते हैं फिर Cancer को लेकर जो treatment होता है वो better हो सकता है उसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि इससे पहले हम लोग ने यह नहीं किया है, फर्स्ट टाइम किया है Global Cyber Security Index के अंदर इंडिया एक बहुत ही Top 5 Country के अंदर आई है, इसके बारे में बात करेंगे इस साल इंडिया में होने वाली थी, लेकिन इंडिया में नहीं हो पाई, यह finally meeting अमेरिका में हुई है इस बार अमेरिका में जो meeting हुई है Quad की, उसमें हम लोग ने कुछ दो तीन चीज़े नहीं एड़ की है एक तो हम लोग ने यह एड़ किया कि यह नया training program और deployment of the new technology लेकिन major जो रोल इसके अंदर पता क्या है, वो यह हुआ है कि Indian Ocean के उपर हम लोग यहाँ पर ज़्यादा focus करेंगे देखे, Pacific Ocean पर हम लोग पहले से focus करी रहे हैं, अच्छा खाजा लेकिन अब Indian Ocean के उपर भी काफी ज़्यादा focus करने वाले है दो चीज़ों के उपर इसके उपर ज़्यादा तरह focus रहने वाला है एक तो रहने वाला है unregulated fishing यानिके जो illegal fishing होती है, उसके बारे में focus करेंगे एक हम लोग यहाँ पर focus करने वाले हैं humanitarian disaster के बारे में जो कि Indian Ocean के अंदर आता है, Indian Ocean दुनिया का one of the ocean है जहां पर जो सबसे ज़्यादा disaster prone है क्योंकि यह tropical ocean है और यहाँ पर जो country है वो भी बहुत ज़्यादा advance नहीं है तो जब भी disaster आता है तो disaster को handle करने में काफी कुछ problem इनको आता है एक और जो नया हम लोग ने यहाँ पर निकाली है चीज़ वो है coast guard, ठीक है, coast guard तो Australia, India और Japan के तीनों के coast guard अमेरिका में जाके वहाँ पर कुछ training करने वाले है उसके बाद यह चारो country बारी बारी सरसे chronological order में एक दूसरे के साथ coast guard का काम भी करेंगे मतलब यह हमारी जो coastal security है उसको और जदा enhance करने वाले है तो कुछ American ships सिधर आ जाएंगे, हम लोग Australia में चले जाएंगे, तो कुछ-कुछ वैसा होने वाला है यह इस चीज़ को लेकि चाइना का बहुत problem हुई चाइना ने अभी एक statement भी issue किया था, इस coast guard की exercise को लेके obviously चाइना को तो करना ही था, North Korea ने भी किया है क्योंकि North Korea का Japan के साथ issue चलते है तो वो कुछ-कुछ चीज़ यहां पर रहने वाली है जो यहां पर इस नहीं code के अंदर discussion किया गया है लेकिन उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, चाइना ने क्या बोला है हम लोग उसके आगे उसको forward करने वाले है तो एक तो हम लोग क्या करने वाले है जो अपनी coast guard, जो security है या फिर जो weather है, या फिर humanitarian है हम यहां पर commercial satellites का use करके दूसरे के साथ information share करेंगे maritime activity है, जैसे illegal fishing मैंने आपको बताया इसको लेके हम दूसरे साथ collaborate करने वाले है फोकस कहां पर रहेगा, ज्यादा फोकस होने वाला है इंडिया नोशन के उपर, थोड़ा फोकस रहेगा Pacific के उपर, थोड़ा फोकस रहेगा Southeast Asia के उपर भी फोकस यहां पर रहने वाला है तो इससे benefit ही होगा कि जो लीगल activity होती है time activity वो थोड़ी कम हो जाएंगी खासका रन-regulated fishing मैंने बात किया जो climate events है, जैसे disaster है, flood है यह थोड़ा जादा यहां पर आते हैं इनको हम लोग better तरीके से यहां पर definitely handle कर सकते हैं और existing जो हमारे पास जो center है जैसे इंडिया में है, Singapore में, वनातू, Solomon Island को इनको और modern technology का use करके ज़्यादा collaborate करना है देखें, यह थोड़ी सी information रहती है नहीं, इस तरह की वो थोड़ी सी vague रहती है clear cut directions यहां पर होती नहीं है देखें, जब भी कोई international agreement होता है, bilateral या trilateral या multilateral होता है शुरुआती दोर में, यह जो discussion से वो vague ही होती है दीरे दीरे जैसे meeting सागे बढ़ती रहती है वो picture जो है, वो clear होती रहती है हर country के जो भी doubt होते हैं चीजों को लेके वो अपने सामने रखती हैं वो clear होते रहते हैं तो 2-3-4 साल के बाद वो picture exact clear हो जाती है कि भी क्या करना है फिलहाल quod की जो meeting हुई है, वो आप यह समझ लिजे कि surface level की meeting हो या इन चीजों को लेके अभी कोई hard decision नहीं लिया गया है decision जब लिया जाता है तो एक SOP तयार होता है standard of procedure तयार होता है जिसमें हर चीज लिखी जाती है कि हम लोग यह करेंगे कब करेंगे, यह करेंगे, ऐसा करेंगे, यह step लिये जाएंगे अभी code की meeting, चाहे वो illegal fishing को लेके हो चाहे वो coast guard को लेके हो या technology sharing को लेके हो या commercial satellite का use करने को लेके हो अभी इसका SOP decided नहीं हुआ है तो इसको थोड़ा समय wait करना पड़ेगा future में जब भी code की next meeting होंगी तो यह कहां तक आगे बाद बढ़ी है ठीक है, थोड़ा उस context में आपका याद रखना है प्रिलिम्स के लिए code के बारे में काफी सारे सवाल आते हैं इवन में में भी जब सवाल आते हैं IR से तो code के बहुत बड़ा important topic हो जाता है और code के बारे में हम लोग ने दो दिन पहले भी बात किया था basically यह जो code है, चार country का group है United States, India, Australia, Japan 2007 में सबसे पहली बार इसका idea शिंजु अबे को आया था और फिर एश्यान की meeting होई थी जो 2007 में वहाँ पे इसके बार में discuss किया गया final जो framework बना था, वो 2017 के अंदर बना था देखिए, जो code है न, वो एक informal group है ठीक है, वो G7 जैसा नहीं है, वो ऐसा नहीं है, ठीक है ना ही यह कोई security arrangement है यह सिर्फ सिर्फ चार दोस्त मिलके आपस में बातचीत करते हैं ठीक है, चाइना को इससे बड़ी problem है चाइना इसको कहता है भाई, यह तो Asia NATO है लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है बट, अगर यहां पर common चीज़ देखी जाए चारो country के बीच में एक चीज़ common है, वो है चाइना चारो ही countries के relation चाइना के साथ अच्छे नहीं है और हम लोग कहीना कहीं चाइना के influence को कम करना चाते हैं जिस तरह से चाइना Pacific Ocean के अंदर या फिर South China Sea में, अभी Indian Ocean के अंदर भी जिस तरह से वो interfere कर रहा है और जो global navigation है, जो trade routes हैं वो पहले जितने safe नहीं रहे तो चारो country का एक common, एक जो motive यही है कि जो international navigation वो थोड़ा safe रहे, secure रहे और international order को follow करे जैसा पिछले 50-60 सालों से follow हो रहा है वैसा करते रहें हालांकि यह चीज तीनो चारो लोग समझते हैं लेकिन formal तरीके से हम लोग ने कभी भी announce नहीं किया है कि जो alliance है, जो code हम लोग ने बनाया है वो चाइना को ध्यान में रखके बनाया है वोएसा हम ना किसी ने नहीं किया है और ऐसा करने को कोई राद भी नहीं है basically जलिए वैंकोमाइसीन क्या है, वैंकोमाइसीन बेखी लेक East antibody है Nab slave collecting हम लोग सभी kosong failures यह यह एंटिबाइटिक थोड़ी सी एड़वन्स होती है, जिब किसी आदमी को कोई ऐसा डीज हो जाता है, जो कि usual एंटिबाइटिक सथीक नहीं हो रहा है, तो ईसको यह थोड़ी सी एड़वन्स लेवल की हुए है, है treatment बोलते हैं second defense treatment भी बोलते हैं वो दी जाती हैं देखिए antibiotic तो सभी घाते हैं हमारे देश में तो इतना ज़्यादा खाते हैं और antibiotic resistance भी हमारी body में हो जाता है जब आप बहुत ज़्यादा antibiotic खाने लगते हो तो हमारी body फिर antibiotic के का आसर लेने का कम कर देती है है मतलब जैसे आप यह समझ लेज़े हैं जैसे मच्छर होते हैं पहले ओल आउट से मच्छर भाग जाते थे अब ओल आउट से मच्छर उतना भागते नहीं है ना के बराबर हो जाता है वो सबको पहले से पता है लेकिन एक रिसेंट स्टेडी हुई है जो यह कहती है कि अगर हम लोग एंटिबाइटिक का खासकर इस दवाई के पर यह रिसर्च की गई है अगर इनका हम लोग ओवर यूज करते हैं ना तो हमें इंफिलेमेटरी बावल डिसीज भी हो सकते हैं इंटरफिलेमेटरी बावल डिसीज मतलब हमारे गट से हमारे पेट से निकलते हैं आस्टमक के regarding disease होते हैं, बड़े खतरनाग भी हो सकते हैं किसी किसी level पे जाके, यह भी होते हैं, देखिए, हमारे जो पेट है, हमारा जो गट होता है, यहाँ पे हमारा जो intense time होता है, जैसे हमारा मालों यह intestine है, इस तरह से, समझ लेजी आप, यह intense time जो है, वो external environment के साथ contact में ह होता है, और यहाँ पे trillions, millions नहीं, millions और trillions की संख्या में bacteria होते हैं, ठीक है, और यह हमारी इस जो layer होती है, intense time की बाहर वाली, ठीक है, इसके उपर जमे रहते हैं, liquid की form में थोड़ा-थोड़ा सा, और जिसकी वजए से वो internal और external के बीच में contact करते हैं, और यह हमारी intense time वग जला है, जो यह layer होती है, यहाँ पर जो रहता है, उसे हम लोग mucous barrier बोलते हैं, mucous, ठीक है, होता यह है कि antibiotic जब हम लोग ज्यादा ले ले लेते हैं, तो जो harmful pathogens होते हैं, क्योंकि mucous barrier weak हो जाता है, तो यह हमारी intense strength के अंदर entry कर सकते हैं, और जिसके वज़े से हमें inflammatory bowel disease होत है, तो यह जो bacteria होते हैं, ठीक है, जिसे हम लोग gram positive या gram negative दो तरह के bacteria हो सकते हैं, दोनों से हमें protect करता है, जो harmful होते हैं, ठीक है, लेकिन antibiotic के use करने से यह इतना नहीं हो पाता, तो थोड़ा सा इस दवाई के बारे में हमको पता होना चाहिए, vancomycin के बारे में, पूछ एक्जाम में आसे बही क्या है, एंकोबाइस इन्वाज रिसेंटली न्यूज, तो यह क्या है, तो इस एन एंटिबाइटिक ड्रग होती है, बेसिकली, एंटिबाइटिक और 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 यह जादा इसको ले ले लेते हैं, इससे आपका kidney problem हो सकती है, नोजिया, स्टमक पेन, डाइरिया वगरा वो बहुत कुछ हो सकता है, ठीक है, इंफ्लेमेटरी बाइल डिसीस हम लोग ने दो हफ्ते पहले भी यह टोपिक किया था, तो इंटेंस्टाइन ट्रैक जो होता है, जहां से खाना पचता है, इंटेंस्टाइन, चोटी इंटेंस्टाइन, बड़ी होता है, उनको यह थोड़ा जादा हो जाता है, चलिए, अंडर्वाटर ड्रोन, बेसिकली अभी हमारे जो एनसे हैं, मिस्टर अजित दोवल जी वो फ्रांस में गई हुए हैं, और इस बार जो रिपब्लिक डे की परेड़ पे हैं, वो ही फ्रांस के प्राइजिदेंट भी हैं, वहाँ के डिफेंस मिनिस्टर भी आने वाले हैं, तो अभी वहाँ पे जो गए हैं, जो अजित दोवल जी गए हैं, तो उनके साथ एक agreement हुआ है, और यह formal agreement नहीं हुआ है, भी informal हुआ है, लेकिन हा, फ्रांस ने support किया है, कि वो इंडिया को कुछ submarines, nuclear submarines की technology transfer कर सकता है, कुछ jet engine की technology 100% इंडिया को दे सकता है, कुछ underwater drone होते हैं, इस technology को भी 100% इंडिया को दे सकता है, तो यह बात हुई है, हो सकता अगले 2 साल, 4 साल, 5 साल, 10 साल के अंदर यह technology इंडिया को transfer हो सकती है, फिलाल इसके पर बात चल रही है, तो यह underwater drone को लेके इंडिया काफी समय से पीछ कर रहा था, हम लोग ने अमेरिका को भी बोला, लेकिन बात नहीं बन पाई, लेकिन फ्रांस के साथ हमारे defense relation बहुत अच्छे जा रहे हैं, तो फ्रांस ने finally कहा है कि हम आपको underwater यह drones देंगे, अभी तक आपने जो नाम सुना होगा, drone का आपने यही सुना होगा, के सर wireless होते हैं, आप surface से इंको control कर सकते हो, इन के अंदर camera, light, sensors, सब कुछ होते हैं, तो पानी के अंदर यह जाके बहुत सारी information gather कर सकते हैं, अच्छी अच्छी photo खीच सकते हैं, जो marine life होती है, oceanography होती है, जो हमारे ocean का bottom surface होता, उसकी mapping कर सकते हैं, बहुत सारा कुछ, जो हम लोग development project करते हैं, उनका impact क्या होता है, maritime life, marine life के ओपर उस सब को detect कर सकते हैं, underwater caves, ship racks, जो पुराने डूबे हुए ships होते हैं, उनको study करने के लिए, तो इस underwater drones करागा, use क्या जा सकता है, और ऐसा माना जा रहा है, अगले साल जो है, February, March तक इंडिया को शायर transfer हो भी जाएगा, technology transfer हो में तो थोड़ा समय लगता है, लेकिन हा, वो drones हम लोगों को फ्रांस से जल्दी ही मिल सकते हैं, उस context में थोड़ा सार्टिकल दिया गया था, चलिए, sustainable aviation fuel, जो की aircraft में करा हैं, हम लोग use करते हैं, right, sustainable का मतलब यह होता है, हम लोग इसको यह ऐसा fuel हो, जिसको बनाने के लिए जो raw material होता है, वो हमारे पास nature friendly होना चाहिए, पहली बात तो यह, दूसरा वो सस्ता होना चाहिए, तीसरा उसमें उसे जो green house gases हैं, वो कम से कम निकलनी चाहिए, उसे हम लोग sustainable aviation fuel बोल सकते हैं, अग एक चीज़ देखिए, आप लोग जब हम लोग bio fuel की बात करते हैं, तो bio fuel relation भी ठीक ठाक हैं, तो दोनों country ने decide किया है कि क्यों न हम लोग sustainable aviation fuel बनाएं, ठीक है, वो हम लोग ऐसे करेंगे, जो non petroleum food stock होता है, sugar cane का waste material होता है, maze होती है, basically यह भी bio fuel ही होगा, जिस तरह से हम लोग अभी फिनो लोग बना रहे हैं, लेकिन यह इतनी अच्छी quality का होगा, इ इसे हम लोग अपने aircraft में भी यूज कर सकते हैं, तो कि इसे यह greenhouse gas release नहीं करेंगे, पहली बात, इनको बनाने की process में भी बहुत ही कम greenhouse gases release होती है, और यह renewable source होता है, और clean source होता है, तो हम लोग ने decide किया है कि जो bio fuel jet है, यह हम लोग बनाएंगे कैसे, जो हमारी food stock होती है, ठी sugar cane waste वगरा इनका use करके बनाएंगे, यह दोनों country ने फिलाल decide किया, benefit तो इसके बहुत सारे होंगे, सीधी सी बात है, एक तो जो sustainable aviation fuel हम लोग इंपोर्ट करते हैं, वो हमारा बहुत सारा पैसा यहां से save हो जाएगा, और greenhouse gases के emission को कम करने में help करेंगे, पैरिस के अंदर हमारा जो target है, वो अचीव करने में असानी रहेगी, और employment generate होगी, आतों निवर बन जाएंगे, benefit तो बहुत सारे हैं, लेकिन इसको बनाने इतना असान नहीं है, इस sustainable aviation fuel को बनाने में अभी तक हम लोग ने तया, technology है हमारे पास, ऐसी बात नहीं है, theory में, practically factories वगरा लगाना, इनको सेट अप करना, फिर वहाँ generate करना, लोगों को training देना, it may take little bit more time, but yes, अगर discussion शुरू हुई है, तो definitely 2-3 साल में हम लोग इसके उपर काम भी करना शुरू कर सकते हैं, उस context में याद रखना है, तो prelims में हम से simply ऐसा पूछेगा कि sustainable aviation fuel बनाने के लिए इंडिया ने हाल फिलाल म में याद रखना है, चलिए, cancer genome atlas, atlas था पता ही है, atlas का मतलब होती है, detailing होती है, ठीक है, एक record होता है, ठीक, एक database होता है, हमारे पास, जिसे हम लोग atlas बोलते हैं, देखे, दुनिया भर में cancer patient होते हैं, ठीक है, उन cancer patients का data होता है, अब यह आप चीज़ देखे ज़रा, ज अगर किसी Tamilian person को cancer होता है, किसी कश्मीर वाले को होता है, किसी मनिपूर वाले को होता है, किसी गुजरात वाले को होता है, किसी 36 गड़ वाले को होता है, हम लोगों का थोड़ा-थोड़ा genetic variation थोड़ा-थोड़ा अलग रहता है, ठीक है, अगर किसी Japan वाले को होता है, उसका दोनों के लिए आप सेम treatment नहीं दे सकते, दोनों के अगर आप सेम medicine दोगे तो शाय दोनों के ओपर उस medicine का असर थोड़ा अलग-अलग हो सकता है, अभी तक हमारे doctors क्या कर रहे थे, हम लोग western countries का जो cancer का database था, उसको use कर रहे थे और उसके हिसाब से अपने treatment कर रहे थे, जिसकी वज़े से treatment इंडियन population के उप्रोटने effective नहीं हो रहे थे, it's a reality, अब हुआ क्या है, हम लोग ने अपना खुद का एक cancer genometalist तयार किया है इंडिया में, जिसके अंदरा भी 50 के लगभग breast cancer patients की detail है, इसमें patient की personal information नहीं होती है, सिर्फ उसके RNA, DNA profile, उसका cancer profile होता है, protein profile होता है और ये openly सब के साथ share किया जाता है, क्योंकि molecular level पे हर को different होता है, तो इसमें ये होगा कि जो Indian doctor है, वो Indian patient, जो cancer patient है, उसको study कर सकता है, ठीक है, अगर 36 गड़ में किसी महिला को breast cancer हुआ है, अगर उसकी पूरी detail अगर वहाँ पे है उस portal के ओपर, तो एक गुजरात में बैठा हुआ, डोक्टर उसको study कर सकता है, और उसको ये पता चल जाएगा कि भाई, अच्छा, इसको ये treatment हम लोगों ने दिया, ये दवाई हम लोगों ने दी, इससे इसका ये effect हुआ, वो ठीक हुआ, नहीं हुआ, ये end product निकला, तो हमारे लिए क्योंकि अब हम इंडिन population को include कर हैं, तो cancer का treatment करना भी better हो जाएगा, इंडिन doctors के लिए, ठीक है, और इंडिया के अंदर भी हम लोग ने थोड़ा अलग-अलग किया है, मतलब जैसे नोर्थ-ईस्ट की population ले थोड़ा अलग कर दिया, Southern Indian population ले थोड़ा सा अलग कर दिया, center के ले अलग से कर दिया, क्योंकि हम हमारे current patient से काफी जादा match करता है, अब वो योरोप के उपर हम लोग rely नहीं करेंगा उतना जादा, उस context में हम लोग ने बनाया था, तो यह जो इंडियन cancer genome analyst है, यह एक not for profit, public private philanthropic, philanthropic मतलब समझते हो ना, मतलब इंसानी भलाई के लिए काम करना, welfare के लिए काम करना, वो सब ह involved है, तो better access के लिए, और हम लोगों नहीं यह एक multi optics, जो है वो, omics, एक database बनाया है, multi omics का मतलब यह होता है, कि जो biological analysis approach होती है, हमारी, वो हम लोग इस तरह से कर सकते हैं, कि हमारे पास reference point होते हैं, तो अलग-अलग patient के अभी हमारे पास reference point होंगे, अभी फिलाल जो हमारा focus हो वो breast cancer के उपर रखा गया है, but future में हम लोग जो है, दूसरे type के cancer भी यहाँ पर include करेंगे, ठीक है ची चलिए, global cybersecurity index तो सभी को बदाई हो, India को finally global cybersecurity index में tier 1 status में रखा गया है, tier 1 status वो countries होती है, जो की 95 से लेके 100 के बीच में इनका score होता है, और यह काफी model country मानी जाती है, मतलब cyber security वाले case में, you can say they are the number one, tier 1 category में, इंडिया का यहाँ पर score रहा है, that is 98.49, कुछ गिनी चुनी ही country ऐसी हैं, जो की tier 1 के अंदर रखी गई है, mostly European countries हैं, तो इंडिया को उसके अंदर रखा गया है, तो यह हमारे लिए एक तरह का achievement भी है, और मतलब ऐसा Indian government, यह Indian agencies हैं, कुछ न इंडिया जो international telecom organization है, उनके द्वारे यह publish किया जाता है हर साल, और इंडिया में चाहिए आप legal preparedness माने, अभी इंडिया के अंदर जैसे कुछ laws हम लोग ने निकाले है, IT Act 2000 को भी हम लोग ने थोड़ा सा amendment किया है, telegraph act को भी किया है, अभी हम लोग ने social media के लिए ethical guidelines में निका आ रहा है, उसके लावा sectoral support भी है, कहीं सारी technical चीज आजकल हम लोग कर रहे हैं, जैसे CCRTS वगरा हो गया, अमेरिका के साथ अभी हम लोगों ने एक बड़ी शांता digital security के लिए meeting और technical training भी किया था हम लोगों ने, उसके लावा कुछ campaigns वगरा चल रहे हैं, भाई, colleges वगरा मे भी ethical hacking को लेके नए-ने course include किये गए हैं, अब उसके लावा government और private organization भी better report कर रही है, CCRTS ने तो सिधा कह दिया है, जो भी organizations के उपर attack होता है, कि within 24 hours आप हमें information दीजिए, कि आपके उपर cyber attack हुआ है, अगर नहीं करोगे, तो भी आपके उपर fine लगेगा, heavy fine लगेगा, पहले क CCRTS ने सिधा-सिधा कहा दिया, अगर आप बाद में पता चलता है, कि आपके उपर attack हुआ था, और हमें नहीं बताया, तो भाई आपके उपर heavy fine लगेगा, आपका license भी cancel हो सकता है, तो उसके बाद जो है, वो reporting थोड़ी better हुई है, इंडिया में, और obviously बात है, जो reporting better होती है तो काम अपना भी better हो जाता है, तो international cooperation होगारा भी हम लोग कर रहे हैं, चीक है, तो global cyber security index के बारे में थोड़ा सा बता है, वैसे मैं आपको बता दिये है कि international telecommunication unity के द्वारा इसको किया जाता है, cyber security को लेके commitment इनका है, उसके लावा 30,000 website और 1000 PDF को इसमें पुरा study किया जाता ह एक्सराइज एक्या, तो एक्या का मतलब होता है oneness, तमील भाषा में एक्या का मतलब होता है oneness, togetherness होता है, तो अभी national disaster management authority ने southern command के साथ मिलके, तमील नाडू के अंदर दो दिन का एक exercise एक्या किया है, इसमें हुआ ये, कि इंडिया के अलग-अलग state से, जो कि disaster management की agencies हैं, औ सबने आपस में मिलके, बैठके, वहाँ बात किया, और अलग-अलग topic में बात किया, even आज के समय में जो problem है, उनके उपर दिसकस किया ही है, जो past में, ठीक है, history में, disaster management का का impact रहा है, वो भी हम लोग ने discuss किया है, जैसे आप एक example दे सकते हो, जैसे हडपा civilization के लोग बात करत कोई virus attack हो सकता है, ऐसा हो सकता है, there are a lot of evidence for that, तो ऐसा ही नहीं, जैसे आप मायन civilization की बात करें, अगर South America में आप जाएंगे तो Central America में जाएंगे, तो बहुत सारी civilization ऐसी हुई, जो किसी ना किसी natural disaster की वज़े से या तो खतम होगी या decline हो गई, उन सब के बारे में बात किया ग disaster prone है, खासकर जो South Indian states है, यहां पे tsunami, cyclones को लेके काफी ज़्यदा prone रहता है, है न, उस context में, तो India का 2% GDP, हर साल हम लोग lose कर देते हैं because of the natural disasters, खासकर Southern Indian states जो की बहुत ज़्यादा vulnerable है for the cyclones and the floods, even tsunamis also, ठीक है, तो उस context में आपने इसको याद रखना है, even Tamil Nadu काफी proactive है, disaster management को ल alert नाम की दो application भी चला रखी है अपने state के अंदर, ताकि हम लोग इस चीज़ से better deal कर सकें, वो थोड़ा सा अपने इस context में याद रखना है, तो देश भर से बहुत सारी agencies, private agency, government agency ने इस ACIA के अंदर participate किया है, कुछ agencies के नाम यहां पे दिये भी गए है, यह आपको यह सच या foundation course के लिए कुछ information दे दीजिए, तो foundation course अगर आपको जोइन करना है 2025 के लिए, जिसमें पूरे का पूरा GS, पूरे का पूरा CSET और अगरा cover करवाया जाता है, बहुत अच्छे से, वो सारी classes online ही होती है, zoom app के through online चलती है, तो one to one live class चलती है, आप उसको जोइन कर सकते हैं, बह आपका test series भी होगा, one to one mentorship, ठीक है, content आपको पूरा दिया जाता है, current affair का, doubt resolution, सब कुछ, मतला आपको कोई छुटे की नहीं, कोई भी चीज, आप हो हमारे साथ जोड सकते हैं, उसको जोइन कर सकते हैं, तो आज के लिए तना ही है, thank you very much, all the best, जाहिंद.